हम रोमांचक समय में रह रहे हैं, जहां इस समय दर्शकों के पास अपनी एक उंगली के इशारे पर सर्वोत्तम गुणवत्ता वाली सामग्री तक पहुंच है। कई ओटीटी प्लेटफार्मों के लिए धन्यवाद, हम कभी भी अच्छी फिल्मों और शो से बाहर नहीं होते हैं। इतनी अधिक प्रतिस्पर्धा के बीच यह पहले से कहीं अधिक महत्वपूर्ण है कि बॉलीवुड खराब फिल्में बनाना बंद करे। 2022 में बॉलीवुड ने हमें कई भयानक फिल्में दी। यहाँ 2022 की बॉलीवुड फिल्मों की सूची दी गई है, जिन्हें न केवल दर्शकों ने बड़े पर्दे पर खारिज कर दिया था, बल्कि आईएमडीबी पर सबसे कम रेटिंग भी दी थी। ये अत्याचारी फिल्में पैसे और समय की पूरी बर्बादी साबित हुई। इससे पहले कि मैं काउंटडाउन शुरू करूं, आप ये लाइक के बटन पर क्लिक करके वीडियो को लाइक कर दो और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो। चलो यार जल्दी जल्दी करो। कर दिया? ओके ठीक है, वीडियो शुरू करते हैं। आज का top ten worst movies in year 2022 का काउंटडाउन। आज की इस लिस्ट में नंबर टेन पर है फिल्म लाल सिंह चड्ढा। आमिर खान ने लाल सिंह चड्ढा के साथ चार साल बाद बड़े पर्दे पर वापसी की। यह 2022 की बहुप्रतीक्षित फिल्मों में से एक थी, लेकिन यह बॉक्स ऑफिस पर एक डिजास्टर साबित हुई। इसने आमिर और करीना कपूर खान के दिए पिछले बयानों ने रिलीज से पहले विवाद छेड़ दिया। इसके बाद नेटिजन्स ने लाल सिंह चड्ढा के बहिष्कार का आह्वान किया। कई लोगों का मानना है कि यह देश में फिल्म के खराब प्रदर्शन के प्रमुख कारणों में से एक हो सकता है, क्योंकि यह फिल्म विदेशी बाजार में 2022 में सबसे ज्यादा कमाई करने वाली बॉलीवुड फिल्म के रूप में उभरी है। यह उन्नीस सौ चौरानवे की अमेरिकी फिल्म फॉरेस्ट गंप का ऑफिशियल रीमेक है। इस फिल्म का बजट 180 करोड़ था और इस फिल्म का बॉक्स ऑफिस पर लाइफ टाइम कलेक्शन 129.64 करोड़ तक ही हो पाया। इस फिल्म को आईएमडीबी पर 5.5 आउट ऑफ 10 की रेटिंग मिली, जो उम्मीदों से कम थी। इस फिल्म को 49% गूगल यूजर्स ने लाइक किया है। वर्स्ट फिल्मों की लिस्ट में नंबर नाइन पर जगह बनाने में कामयाब रही सम्राट पृथ्वीराज। सम्राट पृथ्वीराज। चूंकि कई लोगों ने सोचा था कि अभिनेता अक्षय कुमार को हिंदू योद्धा राजा पृथ्वीराज चौहान के रूप में उनकी भूमिका में गलत समझा गया था, इसलिए अक्षय कुमार की पहली पीरियड फिल्म किसी भयानक सपने से कम नहीं थी। इस ऐतिहासिक फिल्म ने अपने बेजान एक्शन सीक्वेंस और नीरस संवादों से लोगों का दिल तोड़ दिया। इस फिल्म को चंद्रप्रकाश द्विवेदी ने डायरेक्ट किया था और अक्षय के अलावा सोनू सूद, संजय दत्त और मानुषी छिल्लर प्रमुख किरदारों में थे।
ये फिल्म 175 करोड़ के भारी भरकम बजट में बनी थी, लेकिन ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर लगभग 90.32 करोड़ ही कमा पाने में कामयाब रही। आईएमडीबी पर इस फिल्म की रेटिंग 5.4 आउट ऑफ 10 रही और 64 परसेंट गूगल यूजर्स ने फिल्म को लाइक किया है। नंबर एट की हॉट सीट पर विराजमान है फिर से अक्षय कुमार की फिल्म रक्षाबंधन। आनंद एल रॉय द्वारा निर्देशित और अक्षय कुमार, भूमि पेडनेकर और अन्य द्वारा अभिनीत रक्षाबंधन स्वतंत्रता दिवस के मौके पर और रक्षाबंधन त्योहार के सीजन पर फिल्म को 11 अगस्त 2022 को नाटकीय रूप से रिलीज किया गया था। इसे समीक्षकों से मिश्रित समीक्षाएं मिलीं और यह व्यावसायिक रूप से असफल रही। यह बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के मामले में 2022 में अक्षय की सबसे खराब फिल्मों में से एक बनकर उभरी है। रक्षाबंधन का इस साल की सबसे कम रेटिंग वाली बॉलीवुड फिल्मों में आठवां स्थान है। हंड्रेड करोड़ की लागत से बनी ये फिल्म मात्र 62.62 करोड़ का ही बिजनेस कर पाई और इस फिल्म की आईएमडीबी रेटिंग 5.2 आउट ऑफ 10 रही। इसको 72 परसेंट गूगल यूजर्स ने लाइक किया। लगता है अक्षय की उटपटांग एक्टिंग देखकर दर्शक ऊब से गए हैं भाई। भाई लोगों, अब बारी है नंबर सेवन की। देखते हैं नंबर सेवन पर किसकी लॉटरी लगती है। तो नंबर सेवन पर पेश है फिल्म शमशेरा। रणबीर कपूर, वाणी कपूर और संजय दत्त अभिनीत और करण मल्होत्रा निर्देशित यश राज बैनर की most awaited film Shamshera. Shamshera से उम्मीद की जा रही थी कि बॉक्स ऑफिस पर हिंदी फिल्म उद्योग की सुस्ती खत्म कर पाएगी। इसके विपरीत यह 150 करोड़ बजट की फिल्म बॉक्स ऑफिस की दौड़ में एक बड़ी निराशा साबित हुई। यह भारत में बॉक्स ऑफिस पर 64 करोड़ के आंकड़े को छूने में भी विफल रही। इस फिल्म का टोटल बॉक्स ऑफिस कलेक्शन 63.58 करोड़ ही रहा और ये फिल्म भी बुरी तरह फ्लॉप रही। इस फिल्म को आईएमडीबी पर 4.8 आउट ऑफ 10 रेटिंग ही मिली और 60 परसेंट गूगल यूजर्स ने फिल्म को लाइक किया। आश्चर्य की बात है ना। खैर आगे बढ़ते हैं, देखते हैं नंबर सिक्स पर कौन है। तो नंबर सिक्स का लक्की ड्रा खुला है फिल्म दोबारा के लिए। दोबारा यह फिल्म समीक्षकों से शानदार समीक्षा के साथ शुरू हुई थी। डायरेक्टर अनुराग कश्यप और तापसी पन्नू ने आपसी दोस्ती में शायद खेल खेल में फिल्म ही बना ली हो, लेकिन घरेलू स्तर पर अनुमानित 6.77 करोड़ के लाइफ टाइम कलेक्शन के साथ फिल्म अपने नाटकीय सफर को पूरा करती है और दर्शकों ने कह ही दिया दोबारा दोबारा नहीं देखेंगे। कथित तौर पर इसे 30 करोड़ के बजट के साथ बनाया गया था। इस फिल्म को आईएमडीबी पर 4.5 आउट ऑफ 10 रेटिंग ही मिल पाई और महज 31 परसेंट गूगल यूजर्स ने फिल्म को लाइक किया है। देखते हैं नंबर फाइव पर कौन सी फिल्म तहलका मचाती है।
तो नंबर फाइव पर इस बार तहलका मचाया है फिल्म धाकड़ ने। उफ ये धाकड़। कंट्रोवर्सी क्वीन कंगना की धाकड़ बड़े पैमाने पर बनाई गई थी, इसे 85 करोड़ के बजट से बनाया गया था। लेकिन कंगना की जबान जितनी तेज चलती है फिल्म उतना भी चल नहीं पाई। इस बार तो कंगना के भक्त भी खासे नाराज हो गए। फिल्म के फ्लॉप होने ने उद्योग जगत को झकझोर कर रख दिया। यह फिल्म एक झटके के रूप में आई। धाकड़ बॉक्स ऑफिस पर अपने पूरे लाइफ टाइम में केवल 2.58 करोड़ ही कमा पाई और इसको आईएमडीबी पर 4 आउट ऑफ 10 की रेटिंग मिली और तरस खाकर 42% गूगल यूजर ने फिल्म लाइक किया। अब नंबर फोर को देखते हैं। नंबर फोर पर हैं जहां ना हो चार यार, सॉरी सॉरी फिल्म जहां चार यार। जहां चार यार। कमल पांडे निर्देशित इस फिल्म को न केवल समीक्षकों बल्कि दर्शकों से भी नकारात्मक समीक्षा मिली। स्वरा भास्कर, मेहर विज, शिखा तलसानिया और पूजा चोपड़ा की मुख्य भूमिका वाली यह फिल्म चार विवाहित महिलाओं के बारे में है जो गृहिणियों के रूप में घुटन महसूस करती हैं। वे घूमने जाते हैं और वहां हर पल का लुत्फ उठाते हैं, लेकिन इस फिल्म को देखते वक्त दर्शकों का ही दम घुटने लगा।
आपको पिक्चर कैसी लगी?
क्या ही बोलूँ मैं बाद में आता हूँ और एक बार।
दर्शक आधी फिल्म से ही थिएटर के बाहर जाकर जिंदा बचे रहने का लुत्फ उठाते दिखे। खैर, इस फिल्म का बजट 25 से 30 करोड़ का था। फिल्म बुरी तरीके से पिट गई। आईएमडीबी पर इस फिल्म की रेटिंग 4 आउट ऑफ 10 ही रही, जो कि बेहद खराब है और सिर्फ 10% गूगल यूजर्स ने ही फिल्म को लाइक करने का साहस दिखाया। चलो हम भी साहस दिखाते हैं और आगे बढ़ते हैं नंबर थ्री की ओर और देखते हैं नंबर थ्री पर कौन दहाड़ता है। अरे नंबर तीन की घंटी बजाई है फिल्म लाइगर ने। विजय देवरकोंडा और अनन्या पांडे अभिनीत बाइलिंगुअल फिल्म लाइगर को आईएमडीबी पर 2.9 आउट ऑफ 10 रेटिंग मिली है, जो इसे 2022 की तीसरी सबसे खराब बॉलीवुड फिल्म बनाती है। यह 2022 की सबसे बहुप्रतीक्षित रिलीज में से एक थी। यह करण जौहर के धर्मा एंटरटेनमेंट द्वारा निर्मित और डायरेक्टर पुरी जगन्नाथ द्वारा निर्देशित है। पुरी जगन्नाथ साउथ इंडिया के प्रसिद्ध निर्देशक है। लेकिन फिल्म देखकर दर्शकों को तो पक्का लगा होगा कि शायद फिल्म लाइगर की जगह किसी जू में जाकर टाइगर ही देख लेते तो शायद ज्यादा मजा आता। खैर, फिल्म का बजट 125 करोड़ का भारी भरकम बजट था और life time box office collection 88.40 crore ही रहा। और देखते हैं शायद नंबर टू पर कोई काम की फिल्म हो तो हमारी इस लिस्ट नंबर टू पर है फिल्म निकम्मा। निकम्मा फिल्म मैंने प्यार किया की अभिनेत्री भाग्यश्री के बेटे अभिमन्यु दासानी की डेब्यू फिल्म थी। फिल्म में शिल्पा शेट्टी और शर्ली सेतिया भी थीं।
2022 की सबसे कम रेटिंग वाली बॉलीवुड फिल्मों में से एक होने के नाते इसने अपने लाइफ टाइम में दो करोड़ का आंकड़ा भी नहीं छुआ। ये फिल्म करने के बाद फिल्म के डायरेक्टर समेत सभी कलाकार निकम्मे हो गए। अभिमन्यु भी सोच रहा होगा कि ये फिल्म करने से अच्छा तो मैं इंजीनियरिंग ही कर लेता, शायद कहीं काम मिल जाता। इस फिल्म के डायरेक्टर शब्बीर खान थे। एंड फिल्म का बजट 20 करोड़ था। इस फिल्म आईएमडीबी पर रेटिंग 2.6 आउट ऑफ 10 रही। आखिर हम आ ही गए नंबर वन पर। देखते हैं वर्स्ट फिल्मों के नंबर वन के सिंहासन के लिए कौन सी फिल्म हीरो बनती है। तो नंबर वन की जीरो फिल्म है हीरोपंती टू। इस लिस्ट में टाइगर श्रॉफ की हीरोपंती टू का होना बिल्कुल आश्चर्यजनक नहीं है। भयानक अभिनय और खराब पटकथा के साथ इस फिल्म में दर्शकों को बांधे रखने के लिए शायद ही कुछ था। ये फिल्म भारी भरकम बजट पर बनी थी, लेकिन टिकट खिड़कियों की ओर दर्शकों को खींचने में विफल रही। ये फिल्म देखकर दर्शकों ने कहा, अबे फिल्म बनाते हो या हमको बना रहे हो। हीरोपंती टू का बजट जहां 70 करोड़ था, ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर अपने बजट का आधा भी कलेक्शन नहीं कर पाई। इस फिल्म का टोटल कलेक्शन 30 करोड़ के आसपास रहा। आईएमडीबी रेटिंग सभी फिल्मों से कम 2.5 रही और इस खराब रेटिंग के साथ ये bekar filme वर्स्ट फिल्मों की रेस में नंबर वन वर्स्ट फिल्म बनने में कामयाब रही। आपने यहाँ तक सहन किया और इस वीडियो को लाइक किया, सच में आप ही हीरो हो। आप इतने धाकड़ हो कि मेरा चैनल सब्सक्राइब करके ही मानोगे और असली लाइगर की तरह अपने चार यारों को भी ये वीडियो शेयर करोगे। और मेरा वादा है, ऐसी ही वीडियो के साथ हम फिर मिलेंगे दोबारा। बाय।